नमस्कार, मैं Aakash Jadhav. आज कोई एग्ज़ाम का अपडेट मैं आपको देने वाला नहीं हूँ। इसके पहले मैंने काफ़ी वीडियोस थ्रू ExamExpert के थ्रू मैंने आपको अलग अलग एग्ज़ाम के अपडेट दिए हैं। बट Sankalp Education के चैनल पे मैं अलग अलग एग्ज़ाम के नोटिफिकेशन चलाता हूँ, नोटिफिकेशन की इन्फॉर्मेशन चलाता हूँ। सो काफ़ी स्टूडेंट का डिमांड था कि ये सारे नोटिफिकेशन हमें आ, हिंदी में भी मिले। सो मैं ट्राई करूँगा कि ये मेरा पहला वैसा नोटिफिकेशन है कि नोटिफिकेशन की इन्फॉर्मेशन मैं आपको हिंदी में भी प्रोवाइड करूँगा। उसके पहले आ, जो लोग नए हैं, जो मुझे जानते नहीं है, मैं मेरा इंट्रोडक्शन करा देता हूँ। मैं Aakash Jadhav हूँ। मेरा बी ई हुआ है ई एन टी सी में। मैंने दो साल आई सी आई सी आई बैंक में जॉब किया है। विद that मेरे बैंक एग्जाम में कुछ सिलेक्शंस है। बैंक एग्जाम में StateBankofIndia का पी ओ एग्जाम मैंने दो बार फाइनल सिलेक्शन क्रैक किया है। उसके अलावा IBPS के थ्रू पांच अलग अलग banks, Bank of Maharashtra, Bank of India, Punjab National Bank, Central Bank of India और बैंक ऑफ बड़ौदा, इन बैंक्स में मेरा फाइनल सिलेक्शन एज पीओ हो चुका है। बैंकिंग के अलावा इंश्योरेंस में यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस में मेरा एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर करके एओ करके सिलेक्शन हुआ है। StaffSelection Commission के एग्जाम सीजीएल, उसमें ऑल इंडिया रैंक पचास रह चुका हूँ। आ, उसके अलावा कैट की एग्जाम में काफ़ी बार मेरे क्वांट में, सिर्फ क्वांट में 99 परसेंटाइल रह चुका है और वहाँ पे आ, एक अच्छा college faculty of management studies university of Delhi, वहाँ पे सिलेक्शन हुआ था, बट मैंने एमबीए नहीं किया है। आ, हम आगे चलते हैं। आज का जो पार्ट है मैं दो हिस्सों में बांट बांट दूंगा। सबसे पहले नोटिफिकेशन और नोटिफिकेशन का पीडीएफ, पीडीएफ में जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो डिस्कस करेंगे। सेकंड हाफ में हम आ, किसने अप्लाई करना चाहिए, एग्जाम का स्टडी प्लान क्या होना चाहिए, किस सब्जेक्ट के लिए टाइमिंग हमें कितना देना चाहिए, ये वाला पार्ट हम सेकंड पार्ट में देखेंगे। किसी भी नोटिफिकेशन का मैं इन दो पार्ट में डिस्कस करता हूँ। पहले पार्ट में हम पीडीएफ डिस्कस कर लेते हैं, सेकंड पार्ट में बच्चों के जो कुछ अलग अलग एफएक्यूज होंगे वो एफएक्यूज हम सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम पीडीएफ पे चलते हैं, इस एग्जाम के पीडीएफ के ऊपर। ये एग्जाम का पीडीएफ है, आईडीबीआई का पीडीएफ है। आईडीबीआई के एग्जाम के बारे में एक हिंट मैंने आपको पहले दी थी कि आईडीबीआई का इस बार का एक नया नोटिफिकेशन आने वाला है, बट नोटिफिकेशन इतना ही बोला था कि नोटिफिकेशन शायद मणिपाल नहीं देगा। हाँ, मणिपाल ये नोटिफिकेशन नहीं कंडक्ट कर रहा है, ये वाली आईडीबीआई की रेगुलर रिक्रूटमेंट है, बट यहाँ पे एक एक्स्ट्रा क्लॉज ऐड किया है। वो क्लॉज है दो साल के वर्क एक्सपीरियंस का। तो एक एक्स्ट्रा क्लॉज ऐड होने की वजह से जहां पे कंपटीशन एक सीट के लिए किसी भी IBPS एग्जाम के लिए एक सीट के लिए 150, एक सीट के लिए 150, one is to one fifty, one is to two hundred, one is to two fifty तक चला जाता है। बट ऐसे एग्जाम के लिए जब ऐसा क्लॉज होगा तो आ, उसके लिए कंपटीशन वन इज टू किसी भी डबल डिजिट में हो सकता है। माइट बी one is to fifty, one is to seventy, eighty, ninety, वहां तक एक कंपटीशन का लेवल नीचे गिर सकता है। सो हम हाँ, नोटिफिकेशन को देखेंगे। सबसे पहले नोटिफिकेशन के एप्लीकेशन की लास्ट डेट 28 फरवरी है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज काफी बढ़िया है, 600 वैकेंसीज है, जिसमें से 244 वैकेंसीज जनरल के लिए है। एससी के लिए वैकेंसीज 190 प्लस ये 244, ये वैकेंसीज सबके लिए लागू होती है। एसटी के लिए वैकेंसीज 177 प्लस 244, ओबीसी की 89 प्लस 244, ईडब्ल्यूएस की sixty plus two forty four. मतलब आ, आप अगर E W S, O B C, S C और एस टी किसी भी कैंडिडेट, किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हो तो आपको यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी ज़्यादा देखते हुए यहाँ पे अप्लाई नहीं करना है, आपकी ही कैटेगरी में अप्लाई करना है। आप इस वाले टोटल वैकेंसीज के लिए वैसे भी आप हकदार है। हम आगे चलेंगे। <clears throat> नोटिफिकेशन में टोटल 600 वैकेंसी है। आ, यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर के लिए मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस बोला है बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज में। आगे चल के वो वाला पॉइंट डिटेल में दिया है। एज लिमिट 21 से लेके 30, 21 टू 30 है। एग्जाम टेंटेटिवली अप्रैल में होगी। एग्जाम का अभी तक मेरे पास में कुछ भी टेंटेटिव एग्जाम डेट नहीं है, बट जब तक जब आएगा मैं तो कोई सेपरेट वीडियो बना के आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे देता हूँ। सो, आपके हाथ में भी टाइम जो है लगभग दो महीने का टाइम है। Any graduate without any percentage criteria इस एग्जाम के लिए अप्लाई कर सकता है। आपके ग्रेजुएशन का एक्सपीरियंस का जो कट ऑफ डेट है वो फर्स्ट ऑफ जनवरी 2023 है। सो, आपका अगर एक्सपीरियंस आज के डेट में या फरवरी में या मार्च में, फरवरी बाई फरवरी तेईस में या मार्च तेईस में दो साल कंप्लीट होते तो यहाँ पे वैसे नहीं चलेगा। आपका एक्सपीरियंस फर्स्ट ऑफ जनवरी को दो फर्स्ट ऑफ जनवरी 2023 को इस डेट को आपका एक्सपीरियंस मिनिमम दो साल का चाहिए। एप्लीकेशन का विंडो ओपन है सेवनटीन फेब से लेकर ट्वेंटी एट ऑफ फेब तक। ऑनलाइन एग्जाम टेंटेटिवली अप्रैल में हो सकती है। आगे एलिजिबिलिटी में देखिए आप, आ, यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रिपीट आया दो बार। एक्सपीरियंस जो है वो मिनिमम दो साल का experience bank and financial services यहाँ पे दिया है। बैंक में भी चलेगा, फाइनेंशियल सर्विसेज में चलेगा। इसके पहले जितने भी रिक्रूटमेंट मैंने पिछले दो तीन रिक्रूटमेंट देखे हैं वहां पे एक वर्ड या वहां पे एक वर्ड यूज हुआ है, वो वर्ड है शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक। आप एसबीआई की सीबीयू की एग्जाम लीजिए, वहां पे भी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक मिलेगा। इंडियन बैंक की एसओ की एग्जाम आई थी, वहां पे भी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक मिलेगा। यहाँ पे आ, ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं कि आपकी बैंक शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक हो, तो आपकी कोऑपरेटिव बैंक हो चलेगी, स्मॉल फाइनेंस बैंक हो बिल्कुल चलेगी, ग्रामीण बैंक हो बिल्कुल चलेगी। तो बैंक के कैटेगरी में कोई भी बैंक चल सकती है, ऐसा उन्होंने दिया है यहाँ पे। तो आप अगर नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी चलेगी, माइक्रो फाइनेंस एमएफआई चलेगी, cooperative bank, RRB, in fact fintech company का एक्सपीरियंस भी चल सकता है। विद दैट इंश्योरेंस सेक्टर का अगर आपको एक्सपीरियंस है तो वो भी एक्सपीरियंस यहाँ पे मैटर करता है, चल सकता है। देखिए ये एग्जाम है असिस्टेंट मैनेजर के लिए। सो इन कंपनीज में कभी कभी ये होता है, जैसे कि ग्रामीण बैंक के स्केल टू स्केल थ्री के लिए वहां पे लिखा हो लिखा होता है कि एज अ ऑफिसर कैडर आपका एक्सपीरियंस चाहिए। यहाँ पे ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है। तो इन कंपनीज में अगर आपका इन कंपनीज में या इन बैंक्स में आपका एक्सपीरियंस एज अ क्लरिकल या एज अ ऑफिसर कुछ भी एक्सपीरियंस हो तो वो चलेगा। कभी कभी आप इन बड़े बड़े बैंक्स में काम करते हो बट आपका एम्प्लॉयमेंट किसी थर्ड पार्टी का होता है, तो वो भी मेंशन है कि अगर थर्ड पार्टी का अगर आपका एम्प्लॉयमेंट है, आप वहां के एम्प्लॉय हो और ऑन बिहाफ ऑफ आप इस बड़े ऑर्गेनाइजेशन के काम करते हो, तो वैसा आपका वर्क एक्सपीरियंस नहीं चलेगा, वो वाला पार्ट यहाँ पे मेंशन है। तो <clears throat> हाँ, और एक विद that देखिए, अगर ये चार दो साल का मतलब 24 महीने का आपका जो एक्सपीरियंस है वो किसी दो अलग अलग संस्थाओं का, किसी एक संस्था का 14 महीना है, किसी सेकेंड ऑर्गेनाइजेशन में आप पिछले 10 महीने से वर्क कर रहे हो तो 24 महीने का वर्क एक्सपीरियंस बिल्कुल चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट किसी ऑर्गेनाइजेशन का आपका एक्सपीरियंस बिलो सिक्स मंथ है, बिलो सिक्स मंथ है, तो वो वाला एक्सपीरियंस नहीं काउंट होगा, ऐसे आईडीबीआई ने यहाँ पे बोला है। आ, हम थोड़ा आगे चलते हैं। करियर प्रॉस्पेक्ट में थर्टी सिक्स थाउजेंड IBPS या किसी भी नेशनलाइज बैंक का बेसिक पैकेज थर्टी सिक्स थाउजेंड ही है। बट आईडीबीआई के केस में compare to other national bank, मतलब आईडीबीआई का पैकेज एसबीआई से थोड़ा नीचे बट अदर नेशनल बैंक से थोड़ा सा ऊपर पड़ता है। रीजन वहां पे एचआरए हो और बाकी सब अलाउंसेस है, वो किसी भी अदर नेशनल बैंक के एक तो लेवल में है या उससे ज़्यादा है। तो जिन जिन पुरानी स्टूडेंट से मैंने बात की उनका टीयर थ्री, टीयर टू और टीयर वन सिटीज में उनका पैकेज 11 से लेकर 14 लाख तक पड़ता है। सो मिनिमम किसी भी टीयर थ्री सिटीज में उनका पैकेज 11 लाख के आसपास, ये ग्रॉस पैकेज है, वहां से लेकर 14 लाख तक उनका पैकेज जाता है इस बैंक में। सो पैकेज काफ़ी अच्छा है। इनकी जो प्रमोशन पॉलिसी है, अगर आप फास्ट ट्रैक प्रमोशन के लिए ऑप्ट करते हो तो कम से कम तीन साल, ज़्यादा से ज़्यादा चार साल यहाँ पे आपका प्रमोशन का टाइम होता है। और अगर आप सीनियरिटी बेस्ड प्रमोशन ऑप्ट करते हो तो वहाँ पे पाँच साल, कम से कम पाँच साल में आपका सिलेक्शन, आपका जो प्रमोशन है वो प्रमोशन हो जाता है। तो दूसरे बैंकों के मुकाबले यहाँ पे प्रमोशन भी फास्ट है। Terms and appointment of posting जो उन्होंने यहाँ पे लिखी है, सिलेक्शन प्रोसेस एक ऑनलाइन टेस्ट और उसके बाद में आपका इंटरव्यू, पर्सनल इंटरव्यू, ये दो फॉर्मेट है। साथ में ऑनलाइन टेस्ट होने के बाद में इंटरव्यू के पहले आपका डीवी हो जाएगा और इंटरव्यू के बाद में आपका मेडिकल टेस्ट हो जाएगा फाइनल सिलेक्शन के बाद में। ये उनका एग्जाम पैटर्न है। एग्जाम पैटर्न जैसा एग्जाम पैटर्न उन्होंने पिछले दो तीन साल, एक बार आईडीबीआई एएम की एग्जाम हुई थी, लास्ट ईयर आईडीबीआई एएम की नहीं हुई थी, लास्ट ईयर आईडीबीआई पीजीडीबीएफ की एग्जाम हुई थी। उसके पहले आईडीबीआई पीजीडीबीएफ और एएम दोनों की हुई थी और एग्जीक्यूटिव भी साथ में हुआ था। आ, वहां पे और यहाँ पे एग्जाम पैटर्न में कोई फर्क नहीं है। यहाँ पे उन्होंने लॉजिकल रीजनिंग एंड डीआई साथ में दिया है। सो लास्ट ईयर का एग्जाम मैंने एज ए स्क्राइब अटेंड किया था तो मुझे पैटर्न अच्छा अच्छे से याद है। एक से चालीस तक क्वेश्चन रीजनिंग के होते थे और 41 से लेके 60 तक के क्वेश्चन यहाँ पे डीआई के होते थे। सो, आप मोटा मोटा पकड़ के चल सकते हैं कि क्वांट का वेटेज 40 प्लस 20, ये 60 मार्क्स का वेटेज क्वांट का है। तो यहाँ पे आपको अगर डीआई ऊपर चला जाता है तो यहाँ पे आपको अरिथमेटिक का वेटेज काफी ज्यादा बढ़ेगा। देन इंग्लिश का वेटेज 40 मार्क्स का, quantitative aptitude 40 question 40 marks. So quant plus DI अगर हम ऐड करेंगे तो ये 60 मार्क्स का यहाँ पे हो जाएगा और सिर्फ लॉजिकल रीजनिंग 60 माइनस 20 ये 40 मार्क्स का हो जाएगा। सो क्वांट इंक्लूडिंग डीआई ये 60 मार्क्स का वेटेज है। जनरल अवेयरनेस का वेटेज 60 क्वेश्चन 60 मार्क्स है, English 40 and logical reasoning 40 marks, ये ऐसे वेटेज उन्होंने दिया है। विद that यहाँ पे आपको सेक्शनल कट ऑफ लागू है, ओवरऑल कंपोजिट टाइम है, सेक्शनल टाइम लिमिट नहीं है, नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ हो सकती है।
फाइनल सिलेक्शन के लिए आपका लगभग 75% वेटेज, एग्जैक्ट नहीं, किसी भी IBPS एग्जाम में आपके स्कोर को कन्वर्ट किया जाता है। अगर आप देखोगे कि IBPS एग्जाम में 80% weightage is given to written test and 20% weightage is for interview. SBI के केस में 75% weightage for written test and 25% for interview. SBI CBO हो या एसबीआई का पीओ हो, 75-25 होता है। uh, बीच में एक रिक्रूटमेंट बैंक ऑफ Maharashtra ने कंडक्ट की थी, वहां पे 60-40 था। तो यहाँ पे जो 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 वेटेज है आपके ऑनलाइन टेस्ट का जो ऑनलाइन टेस्ट के जो मार्क्स आएंगे उस मार्क्स को थ्री बाय फोर से मल्टीप्लाई किया जाएगा और जो इंटरव्यू के मार्क्स है उसको वन बाय फोर से मल्टीप्लाई किया जाएगा। तो ये वेटेज एग्जैक्ट 75-25 नहीं है, बट अप्रोक्सीमेटली उतना ही आएगा। अगर आप अलग अलग मार्क्स, अगर 200 में से 80 मार्क्स यहाँ पे है और 100 में से लेटेस्ट से 80 मार्क्स या 90 मार्क्स यहाँ पे, अगर आप वहां पे भी कैलकुलेशन करके देखोगे तो मोटा मोटी 75-25% इसी ढंग से वेटेज यहाँ पे आपको दिखेगा। चलिए आगे, एलिजिबिलिटी में नेशनलिटी इंडियन ऑब्वियस है, रिलैक्सेशन एससी कैटेगरी के लिए, एससी एसटी के लिए 5 साल और अदर बैकवर्ड कैटेगरी ओबीसी के लिए 3 साल का यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दिया हुआ है। आ, वैसे तो एक्सपेक्टेड था मुझे कि अगर 2 साल का एक्सपीरियंस इनको चाहिए तो एज लिमिट 30 की नहीं होनी चाहिए थी, वो 32 या 33 की होनी चाहिए, चाहिए थी। जैसे कि ग्रामीण बैंक के केस में आपने देखा है कि स्केल टू रिक्रूटमेंट के लिए एज लिमिट 2 साल एक्स्ट्रा होती है, तो यहाँ पे उन्होंने, इन्होंने प्लस एसबीआई सीबीओ ने ये एज लिमिट शायद 30 तक की रखी है, जो कि 32 उस हिसाब से होना चाहिए था। वर्क एक्सपीरियंस के बारे में मैंने पहले ही आपको बताया, बैंकिंग एंड इंश्योरेंस का एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको चलेगा। देन कुछ स्टूडेंट पूछते कि सोसाइटीज़ का यहाँ वहाँ का एक्सपीरियंस चलेगा क्या। सो ऐसे केस में बच्चों का आ, शायद ज़्यादा झुकाव काफ़ी स्टूडेंट का कि कोई सर्टिफिकेट लेने से होता है कि कोई ना कोई सर्टिफिकेट लगाएंगे और वहाँ पे एग्जाम दे देंगे, बट ऐसा मत कीजिए क्योंकि आगे चल के आपका पीएफ कटिंग हो, आपका फॉर्म 16 हो, अगर इसमें से कोई भी प्रूफ आपको ड्यूरिंग ज्वाइनिंग पूछ लिया तो वहाँ पे आपको दिक-, आप वहाँ पे दिक्कत में आ सकते हो। आपको एक ही एप्लीकेशन करना है, अगर आप एक से ज़्यादा मल्टीपल एप्लीकेशन करोगे तो आपका जो लास्ट वाला एप्लीकेशन है वही एप्लीकेशन आपका कंसिडर किया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे <clears throat> जस्ट अ मिनट, या एप्लीकेशन की जो फीस है वो S C S T physically challenge student के लिए 200 है और बाकी ऑल अदर स्टूडेंट के लिए 1000 ये एप्लीकेशन की फीस है। एक ऑनलाइन टेस्ट और एक interview, online test plus interview, यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन होगा। देन वहां पे लिखा है उन्होंने कि लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट आपको कौन कौन सी तैयार रखनी है। इसमें से एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जिसके बारे में मैं बोलूंगा, एक पहले एक work experience certificate. Work experience के लिए आपको क्या क्या चाहिए वो एक बार पढ़ लीजिए। विद दैट जो स्टूडेंट ओबीसीज में या ईडब्ल्यूएस में आते हैं उनको 2022-23 का और बाद में नेक्स्ट ईयर मतलब अप्रैल के बाद में, अप्रैल 23 के बाद में 2023-24 का भी दोनों भी सर्टिफिकेट हैंडी रखनी, क्योंकि आगे चल के कहीं पे भी उसका रिक्वायरमेंट हो सकता है। हर साल हर एग्जाम में मैं काफ़ी ऐसे स्टूडेंट से बात करता हूं कि उनको इंटरव्यू न देने के पीछे का रीज़न उनके पास में अपडेटेड उस साल का सेंट्रल ओबीसी का सर्टिफिकेट या सेंट्रल के फॉर्मेट के ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट नहीं होना यह है। लेटेस्ट केस परसों के दिन एसबीआई के सीबीओ के इंटरव्यू शुरू हुए और वहां पे एक हमारे स्टूडेंट के पास में जो बैंक ऑफ इंडिया में भी पीओ है, उनके पास में लेटेस्ट ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट ना होने की वजह से उन्हें इंटरव्यू के लिए अपीयर नहीं होने दिया गया, नहीं होने दिया बैंक ने। सो आपको वर्क एक्सपीरियंस का पूरा पार्ट ध्यान रखना है, उसके साथ में आपको अदर इसमें ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट के लिए उनके सर्टिफिकेट हर साल के लिए तैयार रखने हैं। एससी एसटी के लिए वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, रीजन उनको हर साल सर्टिफिकेट, हर साल सर्टिफिकेट निकालने की जरूरत नहीं पड़ती है। एग्जाम के सेंटर काफ़ी ज़्यादा है, अक्रॉस इंडिया सब जगह पे एग्जाम के सेंटर्स है। एग्जाम का पैटर्न वही है जो फ्रेशर के लिए हुआ करता था। हम थोड़ा सा यहाँ से जो बाकी IBPS का टिपिकल फॉर्म कैसे अप्लाई करते हैं, सो अगर बच्चों ने दो साल बैंक में काम किया तो इसका मतलब उन्होंने IBPS की कोई ना कोई एग्जाम इसके पहले अपीयर की होगी। सो IBPS की एग्जाम अपीयर की होगी मतलब IBPS का फॉर्म भी भरा होगा। सो उसी ढंग से उन्हें फॉर्म भरना है जिस ढंग से वो कोई भी IBPS का फॉर्म भरते हैं। आ, उसके बाद में <clears throat> शायद आगे एग्जाम सेंटर और उसकी लिस्ट है, हम थोड़ा सा आगे चलेंगे। Exam centre across India annexure two में एग्जाम सेंटर, देन अलग अलग फॉर्मेट में एससी सर्टिफिकेट, एसटी कैंडिडेट का सर्टिफिकेट, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस किस फॉर्मेट में चाहिए उन सब के फॉर्मेट भी शेयर किए हुए हैं। और अक्रॉस इंडिया अलग अलग स्टेट में आ, कौन कौन से सेंटर है वो सेंटर की लिस्ट भी उन्होंने दी है। <coughs> आगे चलिए, सॉरी, आगे हम थोड़ा सा आगे चलेंगे। सबसे पहले यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स आपके लिए ड्राफ्ट किए। सर ये रिक्रूटमेंट वैसे तो फ्रेशर्स के लिए होना चाहिए था और फ्रेशर्स इसकी मांग करते हैं। इनफैक्ट मेरे भी मराठी वीडियो के नीचे और बाकी भी वीडियो के नीचे बच्चों ने लिखा है कि क्या सर इसके लिए हम ट्विटर कैंपेन चलाए। जस्ट अ मिनट मैं पानी पीता हूं। देखिए बैंक जो है, कोई भी शेड्यूल कमर्शियल बैंक है, उनका प्राइमरी प्राइमरी मोटिव जो है प्रॉफिट का होता है। शायद आपको ये आंसर अच्छा ना लगे, बट मैं थोड़ा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड ही बात करता हूँ, बस आपको अच्छा लगे इसलिए मैं ये बातें नहीं करूँगा। आपको आ, इस एग्जाम के लिए टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेंट, शायद मैं जैसे कि मैंने बोला कि अगर 500 वैकेंसीज है इंटू फिफ्टी मैं करता हूँ तो 500 इंटू फिफ्टी पच्चीस हज़ार, पाँच सौ इंटू हंड्रेड करता हूँ तो पचास हज़ार। सो एनीथिंग बिटवीन 25 से लेकर पचास हज़ार तक नंबर ऑफ एप्लीकेशंस आएंगे। ये मैं पुराने एक्सपीरियंस से कर रहा हूँ कि जहाँ पे एक्सपीरियंस नहीं होता है वहाँ पे एक, एक फॉर्म के लिए लगभग वो रेशियो 200 के आसपास होता है, बट यहाँ पे 50 से लेकर 100 के बीच में होगा। आप खुद ही थोड़ा सा देखिए कि Total number of applicant maximum पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार और एग्जाम न देने वाले ऐड करके भी जो कुछ एप्लीकेंट है, क्या उतने कैंडिडेट ट्विटर कैंपेन उतने कैंडिडेट ट्विटर कैंपेन के लिए सफिशिएंट है? सबसे पहले इसके पहले भी अलग अलग Exams, बैंक ऑफ इंडिया ने क्रेडिट ऑफिसर की वैकेंसी जो है वो ड्रास्टिकली कम करके कुछ अगर टोटल वैकेंसी सौ थी तो 15 या 20, 10, 15 या 20 वैकेंसीज उन्होंने फाइनल फिगर आउट की थी। उसके बाद में बच्चों ने कैंपेन किया था। अब देखिए कि यहाँ पे बैंक का मोटिव क्लियर है कि बैंक को आईडीबीआई हो या कोई और बैंक हो, उनका प्रॉफिट मोटिव है। और यहाँ पे उनको अराउंड एक लाख रुपए के आसपास किसी एम्प्लॉय को सैलरी देनी है, तो बैंक अपने ढंग से सोचेगा सोचेगा कि अगर उन्हें उस पैकेज के लिए कोई भी प्राइवेट बैंक का प्राइवेट बैंक में काम करने वाला रेडीमेड बंदा अगर उनको मिल रहा है तो यहाँ पे वो बैंक क्यों दूसरे बारे में, दूसरे एग्जाम के लिए, दूसरे इसके लिए सोचेगा। इसके पहले 2012, 13, 14 के अगर आप टोटल वैकेंसीज देखोगे, एसबीआई की वैकेंसीज अलग आती थी, एसबीआई के साथ साथ स्टेट बैंक के जो एसोसिएट बैंक थे उनकी भी वैकेंसीज अलग आती थी। और काफी बार मैंने देखा है कि ये वैकेंसीज चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार, एसबीआई की चार हज़ार अलग, एसोसिएट बैंक की चार, साढ़े चार हज़ार अलग, ये मैं 2012, 13, 14 की बात कर रहा हूँ, तब आती थी। बाद में एसबीआई ने अपनी वैकेंसीज ड्रास्टिकली ड्रॉप करके दो दो हज़ार की एडवर्टाइजमेंट स्टार्ट की। इस बार एसबीआई ने दो हज़ार की जगह पे सोलह सौ प्लस कुछ वैकेंसीज यहाँ पे उन्होंने पोस्ट की है, बट उससे उसके साथ में उन्होंने सीबीओ का एक पोस्ट क्रिएट किया है। सीबीओ का लेवल कितना है, यहाँ पे जो पीओ का जेएमजे स्केल वन है उनका भी जेएमजे स्केल वन है। पीओ के सीबीओ के पहले ऐड में उन्होंने दिया था कि आपकी जितनी ईयर ऑफ सर्विस है उतने इंक्रीमेंट आपको मिलेंगे, वो भी पार्ट बंद कर दिया है। अगर उन, उनको एसबीआई को उसी पैकेज में अगर कोई ऐसा बंदा मिलता मिलता है जिसका एक्सपीरियंस दो साल, तीन साल, चार साल का है और वो पीओ के लेवल पे आके काम करने के लिए, पीओ के पैकेज पे आके काम करने के लिए तैयार है, तो वहां पे एसबीआई क्यों आ, आ, वो वाला ऑप्शन नहीं ऑप्ट आउट करेगा। आईडीबीआई के केस में भी वैसे होगा। अगर एसबीआई ने वो किया है, जनरली बाकी बैंक्स, बाकी नेशनल बैंक्स हो या आईडीबीआई हो, वो एसबीआई को फॉलो ही करते हैं। अगर एसबीआई को वहां से उनको अच्छे रिजल्ट मिले हैं, एसबीआई को सीबीओ से निश्चित तौर से अच्छे रिजल्ट मिले होंगे, सो that उन्होंने एसबीआई की सीबीओ की तीसरी एडवर्टाइजमेंट थी, तो सेम ऑप्शन बाकी बैंक्स भी चौकआउट कर रहे होंगे। आपने देखा होगा कि बैंक ऑफ इंडिया में, बैंक ऑफ इंडिया ने भी अलग अलग स्पेशलिस्ट के लिए रिक्रूटमेंट पिछले एक दो साल में किया है, इंडियन बैंक ने स्पेशलिस्ट के लिए किया है, बैंक ऑफ Maharashtra ने स्पेशलिस्ट के लिए किया है, आईडीबीआई भी स्पेशलिस्ट के लिए या आईडीबीआई स्पेशलिस्ट के लिए नहीं, जनरल बैंकिंग के लिए, बट विथ एक्सपीरियंस ट्राई करा होगा, तो बैंक का वहां पे मोटिव काफी क्लियर होता है, उनको इस ढंग से एम्प्लॉय चाहिए। हाँ, विद that वो तो ठीक है, बट विद that bank को आ, जो फ्रेशर्स के लिए पीजीडीबीएफ का रिक्रूटमेंट है एटलीस्ट वो कम से कम शुरू रखना चाहिए, क्योंकि फ्रेशर्स को कहीं ना कहीं एंट्री होनी चाहिए। इस बार पीजीडीबीएफ।
का क्या अपडेट है, तो पीजीडीबीएफ का अभी मेरे पास में कोई भी अपडेट नहीं है, बट जब पीडी, पीजीडीबीएफ का अपडेट आएगा तो मैं तब आपको बताऊंगा। क्योंकि बच्चे जनरली ऐसा कोई रिक्रूटमेंट आने के बाद में पढ़ाई एक साइड में छोड़ने के बाद में ज़्यादातर चर्चा इसी बात पे होने लगती है। तो मुझे लगता है कि ऐसे चर्चा जनरली उसमें आप ज़्यादा टाइम आप वहाँ पे मत दीजिए, मैक्सिमम टाइम आपका स्टडी के ऊपर फोकस कीजिए, अपकमिंग रिक्रूटमेंट के ऊपर फोकस कीजिए, क्योंकि अगर आपके हाथ से बीइंग अ फ्रेशर ये वाला रिक्रूटमेंट जा रहा है तो इसके साथ में अलग-अलग दूसरे रिक्रूटमेंट, बी it ECGC वाला हो, आरबीआई वाला हो, या आने वाला अपकमिंग IBPS का कैलेंडर हो, एसबीआई का पीओ, एसबीआई क्लरिकल, ये वाले रिक्रूटमेंट ऐसी चर्चा के दौरान आपके हाथ से निकल ना जाए, बस यही मेरा यहाँ पे ओपिनियन रहेगा। ये वाला रिक्रूटमेंट किसके लिए है? तो जो स्टूडेंट अलग-अलग बैंक्स में काम करे, अलग-अलग प्राइवेट बैंक में काम करे, अलग-अलग इंश्योरेंस कंपनी में काम करे, वहां पे माहौल कैसा है हम सबको अलग से बताने की जरूरत नहीं है। वहां पे पैकेज कितना है वो भी अलग से बताने की जरूरत नहीं है। मणिपाल का जो कैंपस, मणिपाल का जो आइडिया है, आ, मणिपाल का जो आइडिया है, उस मणिपाल का सबसे पहले आइडिया चॉकआउट किया था आईसीआईसीआई बैंक ने, और आईसीआईसीआई बैंक का मणिपाल के कॉन्सेप्ट का मैं पहले बैच का मैं पहला स्टूडेंट हूँ। पहला स्टूडेंट क्यों? क्योंकि मेरा नाम आकाश डबल ए से स्टार्ट होता है, सो मेरा रोल नंबर एक था वहाँ पे, इसलिए मैं ऑफिशियली वहाँ पे उनका पहला स्टूडेंट हूँ। सो मणिपाल का पार्ट उन्होंने स्टार्ट किया था। यहाँ पे आ, आ, काफ़ी बच्चों ने आईसीआईसीआई, एक्सिस हो या एचडीएफसी हो, येस बैंक का मणिपाल का कोर्स हो, वो ज्वाइन करने के बाद में उस वक्त मणिपाल में आ, मुझे आ, मेरे पहली पगार होती थी पच्चीस हज़ार छः सौ पच्चीस, वो इन हैंड पैकेज होता था, तब कटिंग वगैरह नहीं होती थी। वहां से लेके आज तक अगर हम बैंकिंग प्राइवेट बैंक का पगार देखें और उसी वक्त गवर्नमेंट बैंक का पगार देखें तो गवर्नमेंट बैंक का जो सैलरी है वो कम से कम साढ़े तीन से चार गुना बढ़ा है। प्राइवेट बैंक के केस में हार्डली दस पंद्रह परसेंट बीस परसेंट वो बढ़ोतरी हुई है। अगर आप IT companies के केस में देखोगे, IT companies के लिए मैं 2007 का ग्रेजुएट हूँ, 2006-7 में हमारे कॉलेज में टीसीएस आई थी। टीसीएस का उस वक्त का टू थाउजेंड सिक्स सेवन का पैकेज था 2.9 फॉर फ्रेशर्स इंजीनियर्स। हमारे कॉलेज में एमसीए का भी डिवीजन था तो 2.9 फॉर बीई एंड 3.2 फॉर एमसीए के लिए कैंडिडेट, क्योंकि उनका पीजी हो चुका है तो उन्हें तीस हज़ार ज़्यादा। आज उसमें पिछले 10-12 सालों से 15 सालों में 16 सालों में कितनी बढ़ोतरी हुई तो कुछ बढ़ोतरी हुई नहीं है। सो, आ, ऐसे प्राइवेट बैंक में ऐसे हजारों स्टूडेंट है जो कम पैकेज के ऊपर काम करें, वो यहाँ पे उनको दो साल में दो साल आईसीआईसीआई में, एक्सिस में, एचडीएफसी में, कोटक में, इंडसइंड में, यहाँ पे या फिर कोई भी प्राइवेट इंश्योरेंस कंपनीज में गुजारने के बाद में यहाँ पे उनके हाथ में एक अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि यहाँ पे उनको लगभग अप्रोक्सीमेटली 1 लाख पर मंथ या आप कहोगे 80,000 से लेके one lakh twenty thousand depending on city to city यहाँ पे उनको पैकेज मिलने वाला है। सो एक अच्छी बढ़ोतरी यहाँ पे उनको पैकेज में दिखने वाली है। सेकंड, काफ़ी सारे वर्किंग प्रोफेशनल जो अभी तैयारी का सोच रहे होंगे वो अपने स्टडी से आउट ऑफ टच हो सकते हैं, बट ऐसा नहीं कि यहाँ पे आपकी कंपटीशन फ्रेशर के साथ में, आपकी कंपटीशन दूसरे आउट ऑफ टच स्टूडेंट के साथ में है। आप खुद आउट ऑफ टच हो तो दूसरा भी आउट ऑफ टच है, तो यहाँ पे जो कट ऑफ है वो कट ऑफ काफी ज्यादा ड्रास्टिकली नीचे आ सकती है। अगर ये वाली सेम एडवर्टाइजमेंट फ्रेशर्स के लिए होती थी तो 200 में से 100, 200 में से 110, 200 में से 120, यहाँ पे अगर कट ऑफ जाता है फ्रेशर्स का तो आपके केस में कट ऑफ 200 में से 70, 200 में से 75 यहाँ तक ही आ सकती है। मैं अप्रोक्सीमेट आपको एग्जाम्पल बता रहा हूं, तो आपके केस में कट ऑफ कम रहने वाली है। बट विद that आप लोग ये पैटर्न देख के यहाँ पे एक काम करोगे कि यार पहले तो मैंने काफ़ी पढ़ाई की थी, अभी कुछ याद नहीं है, बट 200 में से 60 मार्क्स का जीए है, जनरल अवेयरनेस, तो मैं जीए से स्टार्ट कर देता हूँ। आप जीए करिए नो डाउट, बट अभी पिछले दो साल में जब से आपने बैंकिंग छोड़ी होगी तब से पिछले दो साल में जीए का लेवल काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुका है। आ, एकदम डिटेल्ड में क्वेश्चन आते हैं, तो आपको आप जीए के भरोसे पर आपका एग्जाम मुझे लगता है कि आप ओवर डिपेंडेंस हो जाएगा कि अगर आप सोचोगे कि 200 में से मैं 60 मार्क्स की तैयारी करता हूं, क्योंकि बाकी 140 मार्क्स की तैयारी के लिए मुझे पेन पेपर कॉपी लगेगी, बट जीए के लिए मैं मेरे काम के दौरान मैं कान में हेडफोन डाल के मैं वो सब सुन सकता हूँ, कर सकता हूँ। बट आप ओवर डिपेंडेंट ना रहें, क्योंकि पिछले दो साल से जनरल अवेयरनेस का लेवल लेवल काफ़ी ज़्यादा खराब हो चुका है। तो विद that with GA आपको आपकी प्रिपरेशन क्वांट, रीजनिंग और इंग्लिश के ऊपर इक्वली वेटेज देना पड़ेगा। लास्ट ईयर जब एग्जाम पीजीडीबीएफ की हुई थी तब ये जो 40-20 मार्क्स का डीआई, वो डीआई काफ़ी आसान आया था, 20 मार्क्स का। सो कोई भी स्टूडेंट वहां पे 20 में से 20 अटेम्प्ट कर सकता था, लेकिन डीआई का वेटेज, डीआई का सेक्शन क्वांट में ही था, वो एलआर प्लस डीआई में गया था। आ, वो एक पार्ट। नेक्स्ट, तो वही एक्सपीरियंस मैं आईडीबीआई एम और आईडीबीआई पीजीडीबीएफ बता रहा था आपको कि आपको ये 60 मार्क्स के ऊपर का वेटेज कम, विद that ये 140 मार्क्स, जहाँ पे आ, ये जीए के अलावा 60 मार्क्स क्वांट के, 40 मार्क रीजनिंग के और 40 मार्क्स आपके इंग्लिश के। सो, इसके साथ साथ आपको इसके ऊपर भी फोकस करना पड़ेगा, आपको टाइम कैसे भी करके निकालना पड़ेगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि यार कुछ ना कुछ चेंजेस लाइफ लाइफ में होने चाहिए, अभी जो टेम्पररी आप जहाँ पे काम कर रहे हैं वहाँ पर आप वहाँ पे आपके रिपोर्टिंग अथॉरिटी है या वहाँ पे आपका काम का स्ट्रक्चर है, काफ़ी ज़्यादा टारगेट्स है, सेल्स है, प्रेशर है, ये सब चीज़ें आपको लगता है कि कुछ ना कुछ उसमें उसमें बदलाव होना चाहिए, तो मुझे लगता है कि एक अच्छा टाइम है और एक अच्छी एडवर्टाइजमेंट है आपको काम करने के लिए। सो, पिछला आईडीबीआई एएम का रिक्रूटमेंट और आईडीबीआई पीजीडीबीएफ में एग्जाम के डिफिकल्टी लेवल में अगर आपने दो तीन साल पहले कोई एग्जाम अपीयर की थी I B P S की, तो उसके मुकाबले अभी डिफिकल्टी लेवल बढ़ा है। बट अगर डिफिकल्टी लेवल बढ़ा है तो कट ऑफ भी नीचे आता है। मैं एक फ्रेशर का आपको एग्जाम एग्जाम्पल देता हूं कि फ्रेशर के केस में आ, इस साल IBPS की क्लरिकल की एग्जाम हुई है, तो IBPS क्लरिकल प्री में 100 में से कट ऑफ है, Maharashtra का कट ऑफ है 75, अलग अलग स्टेट का अलग अलग हो सकता है। 100 में से pre exam IBPS clerk pre का कट ऑफ ये है। अच्छा, अभी मेंस का कट ऑफ, वैसे इस साल का मेंस का कट ऑफ आपको डिक्लेयर होगा एक तारीख को, फर्स्ट ऑफ अप्रैल को डिक्लेयर होगा। बट लास्ट ईयर में 200 में से IBPS क्लर्क मेंस में आप ये सोचोगे कि अगर 100 में से 75 है तो 200 में से तो कट ऑफ ज्यादा ही होना चाहिए। बट मेंस की डिफिकल्टी ज़्यादा होती है तो Maharashtra का 200 में से अगर 100 में से 75 ये Maharashtra का प्री का कट ऑफ है तो 200 में से सिर्फ 68 का कट ऑफ लास्ट ईयर में था। तो अगर पेपर की डिफिकल्टी लेवल बढ़ती है तो कट ऑफ भी ड्रास्टिकली डाउन होता है। तो अगर आपको ऐसा लगे कि IDBI AM और IDBI PGDBF के आ, या IDBI AM के कोई आप मॉक टेस्ट लगा रहे हो और उस वक्त आपका स्कोर ड्रास्टिकली कम आ जाए तो आपको कॉन्फिडेंस नहीं होना है, आपको ये वाला एग्जाम्पल याद रखना है। अगर पेपर की डिफिकल्टी लेवल ज़्यादा है तो वहाँ पे कट ऑफ भी कम रहेगा, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फोकस आपके परसेंटाइल के ऊपर करना है। आ, सर मुझे अभी बहुत ज़्यादा मैं दुविधा में हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि IDBI गवर्नमेंट है या प्राइवेट है। IDBI में कुछ 49% शेयर LIC के पास में है, 45% शेयर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास में है, और वहां पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसमें से स्टेक और LIC को बोला गया है कि आपको आपका स्टेक धीरे धीरे कम करना है। सो मैं थोड़ा इस मामले मामले से चिंतित हूँ। आप सबसे पहले देखिए कौन क्या कर रहा है, मैं क्या कर रहा हूँ, उससे बढ़िया आप अभी कहाँ पे हो, आप अभी कौन से बैंक में हो, आप अभी क्या पैकेज आपको मिल रहा है, और ये सब करने के बाद में ये महीना दो महीने की Preparation के बाद में आप कहाँ पे पहुंचने वाले हो। दो चीजें, आप कौन सी बैंक में हो, आपका पैकेज कितना है, और तीसरा आपका वर्क एनवायरनमेंट कैसा है। तो क्या ये तीन क्वेश्चन आप खुद से पूछ सकते हो कि क्या आपका वर्क एनवायरनमेंट IDBI में आने के बाद में थोड़ा सा ठीक होगा, मैं सुधरेगा ये नहीं बोल रहा हूं, क्या ठीक होगा। आ, बैंक जिस बैंक में हो क्या उससे बड़ा ब्रांड IDBI है, ये दूसरा दूसरा पॉइंट है। और तीसरा, क्या आपका पैकेज जो है अभी जितना है और आगे चल के कुछ 80 से लेके एक लाख बीस तक ग्रॉस पैकेज होगा, क्या वो वाला पैकेज अभी के पैकेज से ज़्यादा है कम है, ये आप क्वेश्चनर खुद से पूछें। और यहाँ पे आप खुद के बारे में सोचिए, मुझे नहीं लगता कि बैंक के बारे में ज़्यादा आपको सोचने के आ, सोचना चाहिए। रीजन बीइंग, इसके पहले भी अभी जो आपका I T axis bank है, इसके पहले यूटीआई बैंक था, शायद उसमें कुछ गवर्नमेंट के शेयर्स भी उसके पहले थे। लेकिन बैंक, किसी भी बैंक का पूरा कल्चर चेंज होने के लिए कभी-कभी हमने देखा है कि पास्ट में देखा है कि डेकेड्स लग जाते हैं। सो आईडीबीआई के केस में एलआईसी के एलआईसी के आने के बाद में चेंजेस हुए, हाँ चेंजेस हुए, हर एक बैंक में हो रहा है और कोई भी नेशनलाइज बैंक हो या प्राइवेट बैंक हो इससे बचा नहीं है। तो आपको इसके बारे में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। आप अभी कहाँ पे हो और आपको कहाँ पे जाना है, क्या आप जहाँ पे अभी हो वहाँ से आईडीबीआई की ये वाली पोस्ट आपको दो पायदान ऊपर लेके जा सकती है, तो आपको ये वाला पार्ट अटेम्प्ट करना चाहिए। नहीं लेके जा सकती तो आपको नहीं अप्लाई करना चाहिए। How to start preparation of online test, तो आपको जैसे जैसे टाइम बीच बीच में मिलता है ड्यूरिंग योर वर्क, आपको जैसे टाइम मिलता है तो आपको वो वाला टाइम यूटिलाइज करना चाहिए जनरल अवेयरनेस के लिए पिछले छः मंथ का। स्पेसिफिकली आपको uh, बीच में, क्योंकि अभी भी फर्स्ट ऑफ फेब को बजट हुआ था, तो बजट के साथ साथ बाकी भी क्वेश्चंस को आपको अच्छे से तैयारी करनी है। कोई भी फ्री हो या पेड पैकेज हो, आप उस पैकेज से स्टार्ट कर, फ्री या पेड से, इनफैक्ट मैं तो बोलूँगा फ्री से स्टार्ट कर, कर दीजिए। कोई भी पार्ट अगर आप पेड में ले लोगे तो आपको ही पता है कि आपके ऊपर प्रेशर टेंशन कितना है और क्या आप उतना पार्ट कर पाओगे। तो कोई फ्री कंटेंट से आप स्टार्ट कर दीजिए और फ्री में एक बार जैसे कि दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, सात दिन में आपको एक कंटिन्यूटी आ जाए, उसके बाद में कोई ना कोई पेड पार्ट आप क्वांट रीजनिंग इंग्लिश के लिए, क्वांट रीजनिंग इंग्लिश और जीए के लिए यूज कर सकते हो। सो, वहां से आप स्टार्ट कर दीजिए। देन सर इंटरव्यू के लिए कैसे करना है, इंटरव्यू के लिए आप एटलीस्ट आप सबसे पहले ऑनलाइन टेस्ट की तैयारी कीजिए। इंटरव्यू वाला पार्ट uh, हम आय प्रथम पे भी करवाते हैं, क्योंकि मेरे साथ में uh, अभिषेक गायके सर, जैसा मेरा बायोडाटा है उससे भी थोड़ा ज़्यादा उनका बायोडाटा, तो उससे भी थोड़ा बड़ा बायोडाटा उनका है। uh, जयंत मोकाशी सर है, वो भी, उनका भी बायोडाटा इतना ही बड़ा है। आ, उसके साथ निखिल डांगे सर है जो ExamExpert के ऊपर इंटरव्यू का पार्ट चलाते हैं। पूर्वा गोयल मैडम है जो एसबीआई में ब्रांच मैनेजर रह चुकी है। तो काफ़ी बड़ी टीम हमारी इंटरव्यू के लिए आपके लिए रहेगी। बट उसके पहले आपको ज़्यादातर सोचना है कि मैं कैसे ऑनलाइन टेस्ट को टैकल करूं और ये वाली पोस्ट यहाँ पे जो मैक्सिमाइज करना है मैं मैक्सिमाइज करूँ। सो, इतनी इन्फॉर्मेशन मुझे इस एग्ज़ाम के बारे में आपको आपके पास पहुंचानी थी। मैंने स्टार्ट करते हुए काफ़ी छोटे रिक्रूटमेंट से स्टार्ट किया है, जिसके, जिसका जो टारगेट क्राउड है वो काफ़ी कम है। सो, यहाँ पे अगर अच्छे रिव्यूज़ आते हैं और यहाँ पे आपको दी हुई इन्फॉर्मेशन एक ही वीडियो के थ्रू अच्छी लगती है तो आप कमेंट कीजिए कि इस वीडियो में कौन सा पार्ट ठीक आपको लगा, कौन सा पार्ट में, कौन से पार्ट में इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, वो वाला पार्ट मैं अपकमिंग आने वाले सभी वीडियोज़ में करने का ट्राई करूंगा। धन्यवाद।